मुक्या मंत्री जाराम ठाकु ने जिला मंडी के सराज फिदानसवा क्षेत्र के बाली चौक में तेहसील कल्यान करले खोलने की घोशना की ताकि क्षेत्र के लोगों को लावांबित किया जा सके उन्होंने सराज विकास खंड के व्रिस के तहत 41.37 क्रोड रुपे की लागस से बनने वाली बाली चौक और बहु ग्राम समुह जला अपूर्टी योसना के सिलान्यास करने के बाद जंसवा को संबोधित करते हुए ये बात कही मुख्यामाद्री जाराम ठाकों ने सबसर पर खंड विकास अधिकारी बाले चौक कराले का और चिक रूप से अश्वा बरम किया उन्होंने कहा कि बाली चौक में खंड विकास अधिकारी कारले के खोलने से इस क्षेत्र के लोगों की लंबे समय से चली आ रही मांग पूरी होगी तथा इस क्षेत्र की 34 पंचाईतों की लोग लावांबित होंगे उन्होंने कहा कि इस कारले के खुलने से पहले लोगों को अपने विविन कामों के लिए जनजाली तक का सफर करना पड़ता था लेकिन अब ये सफर नहीं करना पड़ेगा मुख्या मंतिर ने स्थानी कॉंगस नीताओं को भासपा में शामिल होने के लिए धन्यवाज करते हुए कहा कि वे क्षित्र वराजी की विकास के लिए सामोहिक रूप से काम करेंगे उन्होंने कहा कि परधान मंतिर ने 27 दिसंबर 2018 को आयोजित धरमशाला में आयोजित सामारों को संबोधित करते हुए राजसकार द्वरा राजी की विकास के लिए उठाय जा रहे कदमों की सराहना की है उन्होंने बाली चौक में हेलिपैट का निर्मान करने की घोशना की मुख्यामत ने बाली चौक में 5.0 करोड रुपे की लागस से निर्मित होने वाले बार सुरक्षा कारे का भी अधार शिला रखी इस अबसर पर बाली चौक विकास खंड की 34 ग्राम पंचायतों के परधानों वो शक्ति केंद्रों के सदस्यों ने मुख्यती थी का सुआगत किया और सुभारी गुरूप से इस बात को लेकर के मन में कही तरह से हमारे विकास और ये तो यहीं बात आती थी कि बाली चौकी क्षेत्र में जो है हमको विकास के लिए बहुत सफर तय करना पड़ता है और ये भी बात थी बहुत सारे लोगों के मन में इंदिजार के साथ साथ पर सफर करने के साथ विकास के लिए बहुत लंबा इंदिजार करना पड़ता है जैसे आदम ये फिर महिंदर सिंगी ने बात कही, ये बाते हमारे लिए सोचने के लिए भी संभाव नेची करने की तो दूर की बात है, जो आज हम अपने सामने होते हुँ देख रहे हैं। एक वक्त होता था जब हम अपने खित्र में आते थे लोगं के बीच में अगर पांच लाक रुपए की कोई जोजना, तस लाक रुपए की अगर जोजना जिसका जिकर करते थे लोग जमिन छोड़ करके, खड़े हो करके, तालियों से उसका स्वाबिक करते थे। और आज आपके बाली चौकित खेत्र में एक ही पाणी की योजना, जिस योजना पर जो है लगभग लगभग जो है वो ब्यारीस क्रोण रुपए खरक चुकों का उसका अमशिय लाक नियास करते हैं। प्रण्ग ब्लानसबाग शेत्र को हमने जोडने की बात कहीं, हमने का कि बीस ब्लानसबाग शेत्र के सभी साथियों का परधानों का भी धन्यवाद करता हूँ। हमने उसे बात कहीं कि क्यों न हम सांजा हो जाएं। एक अथा हो जाएं इस मुद्दे पर हम जो है थोड़ा ध्रण्ग धानसबाग शेत्र का, थोड़ा स्राज धानसबाग शेत्र का सब को मिला करके जो है एक ब्लॉक बना करके हमने आगे बढ़ें। तो मुझे इस बात की खुशी है कि सब लोगों ने हमारे उसे आगड़े को सबिकार किया, आज बाली चौकी में विधी बढ़ जो है उस ब्लॉक के कारले का हमने उस भाटन किया, जिसमें 34 पंचायतें, 10 पंचायतें, 14 पंचायतें द्रण्ध धानसबाग शेत्र की और 20 प पर परसंचाय एवम जन स्वास्तेमंती महेंदे जिसम्ठ ठाकू ने कहा कि एक शेतर के लोगों का सभागया है की जैराम ठाकूर पर्दीश के मुख्यामंत्री हैं। उन्होंने कहा कि ये मुख्या मंत्री के प्रियासों के कारण है कि राज्य को राज्य की विविन नदियों की 30 करण के लिए के इंदर से 4,892 क्रोड रुपे की फ्लड प्रोटक्शन प्रियोजना प्रापत करने में सफलता मिली है। इस अपसर पर विविन प्रमुक कॉंग्रिस सी नेता भासपा में शामिल हुए। राग रहेगा। कि आप सभी भाई बहन जो है मात्र सराज्ट तक ही नहीं आप कुलू जिला की तरक भी बढ़ debating आप मन्डी जिला को भी सुमा और पूर हिमातर पर देश ocd में जहां जहां भी आप पार्टी के लिए काम कर सकते हैं आप काम करें ताकि लगातार सराज को जो ताद मिला है वो लगातार 25 वरसों तक इस पर देश में बरकरार है नहीं चाहिए आप सब को बढ़ाएं आपका धन्यावा